जैसा कि आप सभी लोग को पता होगा कि बीपीएससी की तरफ से जब टीआरई फर्स्ट का रिजल्ट जारी किया गया था तो उस टाइम पे बीपीएससी की तरफ से बोला गया था कि आपको रिजल्ट से संबंधित किसी भी तरीके का दिक्कत या फिर समस्या है तो आप लोग शपथ पत्र के माध्यम से आप अपनी आपत्ति या फिर शिकायत जो है दर्ज कर सकते हैं, जो कि बहुत सारे शिक्षकों की तरफ से बिना शपथ पत्र के माध्यम से ही आप लोग अपना शिकायत या फिर आपत्ति जो है वो दर्ज कर दिए थे। तो उस टाइम पर बहुत सारे शिक्षकों को एक साल के लिए और बहुत सारे शिक्षकों को तीन साल के लिए बीपीएससी की तरफ से जो है आपका डिबार कर दिया गया था। यानी जो भी आपका बीपीएससी के माध्यम से आप लोग का एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है तो उसमें आप लोग को यहाँ पर आपके खिलाफ यहाँ पर प्रतिबंध यानी आपके खिलाफ यहाँ पर रोक जो है आपका लगा दिया गया था। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि बीपीएससी की तरफ से वो जो आपका रोक यानी जो आप लोग को यहाँ पर डिबार की जो सूची में आप लोग को डाला गया था तो उससे यहाँ पर आप लोग को जो है मुक्त कर दिया गया है, जो कि उसके संबंध में आप यहाँ पर देख सकते हैं बीपीएससी की तरफ से आज ही और अभी को आपका पब्लिक नोटिस जो है जारी किया गया है, जिसमें ऊपर आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका बीपीएससी टीआरई फर्स्ट है उसको लेकर आपका यहाँ पर बोला गया है। और यहाँ पर विज्ञापन संख्या छब्बीस बटा दो हज़ार तेईस यानी बीपीएससी टीआरई फर्स्ट को लेकर और बिना शपथ पत्र यानी कि आप लोग आपत्ति और शिकायत दर्ज किए थे तो बिना शपथ पत्र के माध्यम से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल अभ्यर्थियों को लेकर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक साल के लिए जिनको यहाँ पर प्रतिबंध लगाया गया था टोटल एक सौ इकहत्तर अभ्यर्थी हैं और तीन साल के लिए जिसको यहाँ पर डिवार किया गया था चार सौ तेरह जो है वो टोटल अभ्यर्थी हैं। और इन दोनों को आप यहाँ पर ऐड करेंगे तो पाँच सौ चौरासी टोटल यहाँ पर अभ्यर्थी हैं जिनको यहाँ पर चेतावनी के साथ आप लोग को यहाँ पर प्रतिबंध यानी आप लोग को यहाँ पर डिवार किया गया था तो उससे यहाँ पर आप लोग को जो है मुक्त कर दिया गया है। यानी आप यहाँ पर जो भी आपका बीपीएससी के माध्यम से आप लोग को यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है तो उसमें आप यहाँ पर दोनों लोग बैठ सकेंगे, चाहे आपको एक साल के लिए डिवार किया गया हो या फिर आपको यहाँ पर तीन साल के लिए जो है आपका डिवार किया गया है। जो कि आप यहाँ पर डेट देखेंगे इक्कीस फरवरी 2024, जो कि आज ही है आपका इक्कीस फरवरी 2024 और अभी को ये आपका बीपीएससी की तरफ से आपका पब्लिक नोटिस जो है जारी किया गया है। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये तो आपका टीआरई फर्स्ट को लेकर है और यहाँ पर जो टीआरई जो सेकंड वाले अभ्यर्थी होंगे, क्योंकि टीआरई सेकंड के जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं आप लोगों को पता होगा कि बीच में आप लोगों से स्पष्टीकरण जो है बचाव को लेकर मांगा गया था, लेकिन उसके बाद बीपीएससी की तरफ से आपका यहाँ पर कुछ भी नहीं बोला गया कि आपको यहाँ पर किस तरीके से आपका डिवार किया जाएगा। हालांकि आप लोग को यहाँ पर डिवार ही किया जाता क्योंकि यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से ऑलरेडी टीआरई फर्स्ट में आपका इस तरीके का मामला था, तो यहाँ पर उस मामले को देखते हुए यहाँ पर शिक्षकों को एक साल के लिए और तीन साल के लिए जो है आपका डिवार किया गया था। लेकिन जब यहाँ पर टीआरई फर्स्ट से इस तरीके से आपको डिवार करने के बाद यहाँ पर आप लोग को मुक्त कर दिया गया है यानी आपको बाहर कर दिया गया है, तो जो टीआरई टू वाला आपका मैटर होगा तो ये भी आपको मतलब बाद में यहाँ पर हो सकता है कि आप लोग को यहाँ पर डिबार में डाला ही ना जाए और मतलब यदि मान लीजिए आपको डाला भी जाता है तो उसी तरीके से जिस तरीके से आपको टीआरई फर्स्ट टीआरई फर्स्ट वालों को यहाँ पर जिस तरीके से बाहर कर दिया गया तो उसी तरीके से आप लोग को भी यहाँ पर बाहर कर दिया जाएगा। यानी किसी भी तरीके का जो टीआरई टू के जो शिक्षक होंगे जो अपना आप लोग स्पष्टीकरण वगैरह जो है वो दिए होंगे तो आप लोग को यहाँ पर किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा। लेकिन इससे आप यहाँ पर एक चीज़ जरूर सीखिएगा कि इस तरीके से जो भी आपका यहाँ पर बिना शपथ पत्र का माध्यम हो या फिर जो भी इस तरीके से आप लोग अपना स्पष्टीकरण जो है वो दे देते हैं और मतलब आप अपनी शिकायत या फिर आपत्ति जो है वो दर्ज कर सकते हैं, तो अब यहाँ पर आप लोग जो है मत करिएगा, क्योंकि बहुत सारे इस तरीके से शिक्षक होते हैं जो आपत्ति देते टाइम आप लोग बोलते हैं कि अरे कुछ नहीं होगा, ये सब हम देख लेंगे, लेकिन आप कुछ भी नहीं करेंगे। बीपीएससी मान लीजिए इनके तरफ से एक अच्छा काम किया गया है कि यहाँ पर आप लोग को मुक्त कर दिया गया है, लेकिन यदि आप लोग को यहाँ पर मुक्त नहीं किया जाता तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं इनको यहाँ पर तीन साल के लिए जो है आपका डिबार किया गया है। और तीन साल में आप देखेंगे तो जो भी आपका यहाँ पर शिक्षक भर्ती है वो यहाँ पर आपका पूरा कंप्लीट ही यहाँ पर हो जाएगा। एक साल में आप यहाँ पर देखेंगे तो तीन बार आपका T R E first, T R E two और टीआरई थर्ड आपका यहाँ पर जो है वो चल रहा है, जो कि एक महीने में आपका टीआरई थर्ड भी यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर बिना शपथ पत्र के माध्यम से यदि कोई आपका शिकायत या फिर आपत्ति मांगा जा रहा है तो कम से कम आप अपना शपथ पत्र जो है वो आप यहाँ पर लगा दीजिए, या फिर जो भी आपका नोटिस वगैरह में मेंशन किया जा रहा है कि किस तरीके से आप अपना शिकायत या फिर आपत्ति दर्ज करेंगे तो उसी के आधार पर आप लोग अपना शिकायत वगैरह जो है वो करेंगे। तो ये जो टीआरई फर्स्ट वाले जो शिक्षक थे उनके लिए यहाँ पर गुड न्यूज़ है कि आप लोग टीआरई थर्ड के लिए आप अपना आवेदन वगैरह जो है वो कर सकते हैं। आपके खिलाफ यहाँ पर जो भी प्रतिबंध आपका बीपीएससी की तरफ से लगाया गया है तो वो आपका यहाँ पर जो है वो हटा दिया गया है। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी आपके अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन वगैरह आते हैं, बीपीएससी टीआरई फर्स्ट हो या फिर टीआरई सेकंड हो या फिर टीआरई थर्ड को लेकर, तो आप सभी लोगों को पता ही होगा कि इस प्लेटफॉर्म हम Right to education india जो है शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो है जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.